Hello guys, welcome back to my YouTube channel Starseed 999 Divine Healer. So guys, जैसे आपने थंबनेल में देखा होगा, आज हम रिक्वेस्टेड reading करने वाले हैं जो कि रहेगा मेरे males, मेल व्यूवर्स के लिए। ओके, और ये रिक्वेस्ट मुझे इंस्टाग्राम से, इंस्टाग्राम से मुझे एक रिक्वेस्ट आई है मेल व्यूवर्स से। ओके, जो कि मैम आप ये reading करिए कि partner kaisi hogi और शादी के बाद आ, वो हमारे घर में pyarse rahegi या नहीं रहेगी। ओके, तो जाहिर सी बात है ये males के लिए reading है, फीमेल्स के लिए मैं एक अलग सा वीडियो लेकर आऊंगी सेम टॉपिक के लिए। ओके, सो ये males के लिए reading है जहां पर हम देखेंगे कि आपकी वाइफ kaisi hogi, आपकी partner kaisi hogi और शादी के बाद क्या वो आपके घर में pyarse rahegi या नहीं रहेगी। ओके, तो ये हम चीजें डिटेल में जानेंगे गाइस। तो यहाँ पर मैंने आपके बर्थ मंथ्स रखे हैं। पाइल नंबर वन मेरे लेफ्ट हैंड पे है, पाइल नंबर टू मेरे राइट साइड पे है। ओके, सो जो भी आपका birth month रहेगा इस दोनों पाइल में, इस दोनों ग्रुप में से वो चूज करिए एंड then time stamp में जाके आप सीधी आपकी जो reading है वो देख लीजिए। ठीक है, सो शुरू करते हैं पाइल नंबर वन से जो कि मेरे लेफ्ट हैंड पे है। Hello my pile one people, तो अगर आपके बर्थ मंथ्स इस फर्स्ट पाइल में आते हैं guys, that is February, April, June, August, October and December, तो ये आपकी पहली पाइल है, that is pile number one है, ग्रुप नंबर वन है। ओके, तो चलिए गाइस देखते हैं कि आपकी, अ, future spouse kaisi hogi और क्या शादी के बाद वो आपके फैमिली के साथ pyarse rahegi। Okay, सारी चीजें हम देखेंगे, हम निगेटिव थॉट्स नहीं लेकर ये reading देखेंगे गाइज, आपको पॉजिटिवली ही लेना है। और जानिए ये एक general reading है, ये रिक्वेस्टेड reading है, मेरे एक मेल व्यूअर ने ही मुझे रिक्वेस्ट करा है इंस्टाग्राम से। ओके, और इसी सेम टॉपिक पे मैं फीमेल्स के लिए भी reading लेकर आऊंगी। पता है मुझे फीमेल्स भी मुझे कमेंट करके बताएंगे कि मैडम इसी टॉपिक मुझे reading चाहिए। ओके, फीमेल्स के लिए चाहिए, तो डेफिनेटली मैं फीमेल्स के लिए भी लेकर आऊंगी। ओके, सो चलिए पाइल वन के लिए देखते हैं कि फर्स्ट हम देखते हैं कि आपकी future spouse, आपकी जो partner है, फीमेल partner है, वो kaisi rahegi। Okay, और क्या वो शादी के बाद आपके घर में pyarse rahegi। Okay, जाहिर सी बात है, आ, हर एक मेल जो रहते हैं वो वरीड रहते हैं, आ, आपकी जो फैमिली रहती है वो चिंता में रहती है कि बहू कैसे आएगी, partner कैसे आएगी। ओके, क्या वो घर को समेट के रखेगी या नहीं, तो ये ना थोड़े से चिंता रहती है। ओके, ये हर एक लोगों के लिए रहेगी, ये पाइल वन के व्यूवर्स के लिए भी रहेगी, पाइल नंबर टू के व्यूवर्स के लिए भी रहेगी। ओके, जाहिर सी बात है आज कल कलयुग है तो थोड़े से ना हम कह सकते हैं कि एक्सपेक्टेशंस हाई होते हैं, ये मेल की भी हो सकते हैं, फीमेल्स के भी हो सकते हैं। ओके, सो यहाँ पर हम देखते हैं Pile 1 के लिए कि आपकी फीमेल partner कैसी होगी और क्या आपके घर में वो अच्छे से रहेगी, प्यार से रहेगी। ओके, सो फर्स्ट कार्ड आपके लिए लेते हैं हायरोफेंट है। ओके, दूसरा कार्ड है किंग ऑफ पेंटिकल्स, फिर आता है हमारा फाइव ऑफ कप्स, उसके बाद है knight of wands. Female partner कैसी होगी, द सन, और यहाँ पर है किंग ऑफ कप्स। ओके, और यहाँ पे बॉटम में है guys it's queen of pentacles. Okay, so pile number 1, तो सो जिनके भी birth months Pile 1 में आते हैं, ओके, सो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपकी फीमेल partner कैसी होगी Pile 1, तो स्पेसिफिकली अगर मैं ज़ोडिएक साइंस की बात करूँ ना, क्योंकि ज़ोडिएक साइंस इतना मैटर नहीं करते हैं, वैसे, वैसे तो ये ऑल स्टार साइंस के लिए है, बट फिर भी ना लोग जानने के लिए अ, बेकरार रहते हैं कि ज़ोडिएक साइंस क्या होते हैं। तो पहली बात बता दूं, उनकी ज़ोडिएक साइंस टॉरस वो हो सकते हैं, ओके, या फिर अ, लियो हो सकते हैं, एरीज हो सकते हैं यहाँ पर, ओके, और कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो हो सकते हैं, बिकॉज यहाँ पे दो कप्स के कार्ड है, दैट इज वाटर एनर्जी है, ओके, और यहाँ पे पेंटिकल्स भी है, तो टॉरस वर्गो कैप्रिकॉर्न भी रहेंगे, ओके, और प्रोमिनेंट यहाँ पे ना मुझे गाइस टॉरस लग रहा है एंड एरीज की साइन दिख रही है, okay, that is fire sign है, <clears throat> फायर साइन है। तो आपकी फीमेल partner फर्स्ट ऑफ ऑल कैसी होगी, ओके, फर्स्टली मुझे ऐसा दिख रहा है ना कि आपकी जो फीमेल partner रहेगी बहुत ही ट्रेडिशनल किस्म की बंदी रहेगी, okay, traditional in the sense बहुत ही संस्कारी रहेगी, मच्योर्ड एनर्जी रहेगी, ओके, मच्योर्ड थिंकिंग रहेगी। सो, अगर मैं बात करूँ ना कि uh, संस्कारी इन द सेंस ना सारे चीज़ों की नॉलेज उनमें पहले से ही रहेगी। सो बाय बर्थ ही मैं कह सकती हूँ कि पहले से ही बहुत ज़्यादा नॉलेज उनको रहेगी, बहुत ही बुद्धिमान रहेगी आपकी फीमेल partner. ओके, जाहिर सी बात है ये गाइस general reading है, बट general reading होने के बावजूद भी ना बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो रेजोनेट होती है, ओके, बहुत से लोगों के साथ। तो पहली बात मैंने कहा कि बहुत ही ट्रेडिशनल किस्म की बंदी रहेंगी, नो डाउट थोड़े से वेस्टर्न लुक भी रहेगा, बट ना ट्रेडिशन को ज़्यादा महत्व देने वाली या फिर इम्पोर्टेंस देने वाली ऐसी आपकी फीमेल partner रहेगी, ठीक है। बहुत ही मदरली वाइब्स उनमें रहेंगी क्योंकि यहाँ पर ना क्वीन ऑफ पेंटिकल्स हैं। Okay, so queen of pentacles ये बता रहे हैं कि बहुत ही केयरिंग नेचर रहेगा, स्टेबल पर्सनालिटी रहेगी कि जो भी डिसीजन लेंगी उसमें फर्म रहेंगी। ओके, कभी भी बदलेंगी नहीं उनका डिसीजन, तो ये ऐसा कुछ उनका नेचर रहेगा, ठीक है। दूसरी चीज ऐसा भी दिख रही है ना मुझे कि ये जो आपकी फीमेल partner है ये आपकी आ, कह सकती हूँ ट्विन काउंटर पार्ट रहेगी या फिर आपकी सोलमेट हो सकती है। ओके, जैसे आपसे रेजोनेट होता है गाइस वही आपको लेना है। ये आपकी सोलमेट ही रहेगी बिकॉज यहाँ पे ना क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है एंड किंग ऑफ पेंटिकल्स है। ओके, सो डेफिनेटली मुझे ऐसा दिख रहा है कि आप जैसे एक्सपेक्ट करते थे कि आपके partner कैसी होने चाहिए या फिर आपके जो टर्म्स एंड कंडीशंस रहेंगे कि मुझे ऐसे ऐसी टाइप की पर्सन चाहिए, या फिर आपके फी आपकी जो partner सॉरी आपके जो पेरेंट्स के एक्सपेक्टेशंस रहेंगे कि उनकी बहू ऐसी होनी चाहिए, वैसे ही आपकी फीमेल partner रहेगी। इसमें कोई शक नहीं है, कोई दोराहे नहीं है, बिकॉज यहाँ पर अगर आप मेजोरिटी कार्ड देखो ना तो सारे पॉजिटिव निकले हैं, ठीक है। फाइव ऑफ कप्स ये थोड़ा सा निगेटिव नहीं कह सकती हूँ, बट ये कार्ड ये दर्शाता है कि ना उनका थोड़ा सा लगाव ज्यादा रहेगा उनके फैमिली के प्रति। ओके, जाहिर सी बात है जब लड़की शादी करके आती है तो थोड़ा सा लगाव पेरेंट्स की तरफ रहता है। ओके, तो ये कुछ टाइम के लिए रहेगा कि थोड़े से ना यादों में जाना, बचपन की यादों में जाना, माँ बाप के बारे में सोचना, ख्याल करना, केयर करना, तो ये उनका नेचर रहेगा। ये थोड़े टाइम के लिए रहेगा Pile 1। ओके, ऐसा मैं ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि सारी जिंदगी रहेगा, नहीं, थोड़े टाइम के लिए थोड़े से वो इमोशनल भी रहेंगे, थोड़े से याद करेंगे अपने पेरेंट्स को, थोड़ा सा मिस करेंगे, तो ये चीजें रहेंगी। ओके, बहुत ही पैशनेट आपकी partner रहेंगी। ट्रेडिशनल के साथ साथ ना अपने काम के प्रति फोकस रहेंगी। अगर वो जॉब भी करेंगी तो, या फिर अगर वो घर पे भी रहेगी ना तो पूरे घर को संभालने वाली ऐसी आपकी फीमेल partner रहेगी। ओके, कहीं ना कहीं आपके घर को ना खुशियों से भर देगी आपकी फीमेल partner. ओके, क्योंकि यहाँ पे ना सन का कार्ड है। ओके, और कहीं ना कहीं आपकी फीमेल partner ना आपके घर में एक अच्छा ना मुकाम हासिल कर ले, एक जगह बने, जगह बना लेगी। ओके, ऐसा है यहाँ पे, क्योंकि मैंने जैसे कहा कि पहला ही कार्ड हाइरोफेंट का निकला है, दैट मीन्स हाइरोफेंट यही बताता है कि ना एक फर्म डिसीजन या फिर एक नॉलेज, नॉलेजेबल पर्सन। ओके, बहुत ज्यादा नॉलेज, बहुत ज्यादा ज्ञान रहेगा उनको कि ना उनसे सा, सारे लोग ना एडवाइस लेंगे। मतलब आपके जो घर के फीमेल मेंबर रहेंगे, मेल मेंबर रहेंगे, तो ना उनसे एडवाइजेस लेना आ, उनको अच्छा लगेगा क्योंकि ना उनका बातों का अंदाज अच्छा रहेगा, कम्युनिकेशन अच्छा रहेगा, लोगों से बॉन्ड बनाना, ये चीज उनमें बखूबी आती रहेगी। Pile 1, ओके। आपकी फीमेल partner, मैंने जैसे कहा कि आ, घर को संभालना, ये चीज तो उनमें पहली बात रहेगी। पैसों को अच्छी तरह से देखना, संभालना, जितना खर्च करना है उतना ही खर्च करना है, फालतू के चीजों में पैसे वेस्ट नहीं करेंगे, ओके, ये चीज उनमें रहेगी। तो थोड़े से ना स्टेबल पर्सनालिटी रहेगी, मैंने कहा बार बार उनका माइंड वो चेंज नहीं करेंगी। दूसरी चीज यहाँ पर ये भी है कि बहुत ही प्यार, बहुत ही प्यार नर्चर वो सबको करेंगी, ओके, इसमें कोई कमी नहीं रहेगी क्योंकि यहाँ पे मैंने जैसे कहा किंग ऑफ कप्स है और द सन भी है, तो एक तरीके से आपके ना घर को बहुत ही खुशियों से भर देगी, ओके, कोई शक नहीं है। बट यहाँ पर अगर मैं बात करूँ ना पाइल नंबर 1, आप अपने फीमेल partner से ना मिलने के लिए थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, ओके, क्योंकि यहाँ पे ना नाइट ऑफ पेंटिकल्स भी है, दैट मीन्स ये आपकी एनर्जी मुझे बयां कर रही है कि आपको ना थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, या फिर हो सकता है आप शादी के मामले में ना थोड़े से डीले महसूस कर रहे हैं, या फिर ना लॉन्ग टाइम से आप वेट कर रहे हो आपकी शादी के लिए, आपकी फीमेल partner का आपके लाइफ में आने के लिए, ओके। तो थोड़ा सा वेट ही सही या फिर पेशेंस ही सही, बट आपके जिंदगी में बहुत अच्छी लाइफ partner आपको मिलेगी गाइस। एंड अगर मैं बात करूँ ना हमारे टॉपिक की कि क्या वो आपके घर में pyarse rahegi, डेफिनेटली रहेगी, 100% रहेगी। ना सिर्फ वो pyarse rahegi बट ना आपके सारे फैमिली मेंबर्स को एकजुट बनाकर रखेगी और ना घर में खुशियां ही खुशियां बरसाएगी, ओके। नो डाउट मैंने जैसे कहा कि थोड़े से इमोशनल फैक्टर्स उनमें रहेंगे pile 1, ओके, इमोशनल फैक्टर्स आपकी फीमेल partner में रहेंगे, तो अगर आप कुछ थोड़ा सा भी बोलते हो तो वो थोड़ा ना रो पड़ेंगी, ओके, रो पड़ेंगी क्योंकि इमोशनल साइड उनमें ज्यादा रहेगा। फाइव ऑफ कप्स के नीचे किंग ऑफ कप्स है, ओके, इमोशनल फैक्टर्स ज्यादा रहेगा बट ना उनमें मैच्योरिटी लेवल भी रहेगी। ऐसा नहीं है कि आपने कहा तो वो थोड़े से ना, अ, रूठ के या फिर गुस्सा होके मैके में चली जाएँगी, नहीं, उसमें भी वो मैच्योरिटी लाएगी और ना सारे घर, घर को संभालेगी, okay, because queen of pentacles है तो डेफिनेटली मदर की एनर्जी उनमें है और कहीं ना कहीं ये आपकी ना सोलमेट ही रहेगी, डिवाइन काउंटर पार्ट रहेगी आपकी, ओके। ट्विन भी हो सकती है कुछ कुछ, अ, फीम, कुछ कुछ मेल व्यूअर्स के लिए।
ओके, तो आपकी फीमेल partner या आपकी ट्विन भी हो सकती है, डिवाइन काउंटर पार्ट आपकी रहेगी। ओके, बिकॉज यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल्स भी है, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स भी है। जब ये एक reading में आते हैं तो ये आपकी सोलमेट ही कहलाती है या फिर आपका डिवाइन काउंटर पार्ट कहलाती है। ओके, तो ये चीज है यहाँ पे पाइल नंबर वन। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपके पेरेंट्स को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कहीं ना कहीं आपकी फीमेल partner आपसे कई ज्यादा अच्छी रहेगी। ओके, मैं ऐसा नहीं कह रही हूँ कि आप लोग बुरे हैं, डेफिनेटली बहुत ही अच्छी रहेगी और आपको ना थोड़ा सा संभल कर लेना है, प्यार देना है। ओके, फीमेल्स को कुछ नहीं चाहिए होता है गाइस, मैं आपको बता देती हूँ, फीमेल्स को सिर्फ प्यार चाहिए होता है। अगर आप प्यार देते हो इन रिटर्न आपको बहुत ज़्यादा मिलता है। ओके, कहीं ना कहीं आपकी फीमेल partner आपसे बेहद प्यार करेगी, फैमिली को एकजुट बना के रखेगी और कहीं ना कहीं ना अपने काम के प्रति भी फोकस रहेगी। अगर वो शादी के बाद भी जॉब कर, करेंगी या करने की सोचेंगी तो कभी भी लापरवाह नहीं रहेगी आपके पेरेंट्स के साथ या फिर आपके फैमिली के साथ। ओके, तो आपको निश्चिंत होना है, आपकी फीमेल partner बहुत ही अच्छी किस्म की बंदी रहेगी, कह सकते हो इंसान, बहुत ही अच्छी किस्म की बंदी होगी, बहुत ही अच्छी किस्म की इंसान होगी। ओके, बाय हार्ट ही वो बहुत अच्छी रहेगी। ओके, और आपको यहाँ पे ना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और साथ ही साथ ना यहाँ पर वो आपकी फैमिली को बहुत अच्छे से संभालेगी भी और प्यार से रहेगी, खुशियां बांटेगी। ओके, इससे ज्यादा कहो पाइल नंबर वन। ठीक है, सो आई थिंक मैंने सारी चीजें यहाँ पे कवर करी है। ठीक है, सो Pile 1 ये थी आपके लिए reading. आई होप गाइज ये आपसे रेजोनेट जरूर करेगा। So thank for watching, like, share and subscribe. Bye bye, take care, God bless you and love you all. Hello my pile number 2 people. So अगर आपने Pile 2 चूज करी है, अगर आपने, अगर आपके birth months Pile 2 में आते हैं गाइज, दैट इज जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, सितंबर एंड नवंबर, तो ये पाइल नंबर 2 है, ये ग्रुप नंबर 2 है और ये आपकी reading है। ओके, तो चलिए देखते हैं कि आपकी फीमेल partner, अ, कैसी होगी, उनका नेचर कैसा होगा और, अ, साथ ही साथ हम देखेंगे कि क्या वो आपके, अ, फैमिली के साथ प्यार से रहेगी। ओके, सो यहाँ पर bottom of the deck 3 of swords का कार्ड है गाइज। दैट मीन्स आप अपने फीमेल partner का बहुत इंतजार कर रहे हो। ओके, कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा दुखी हो कि आपकी शादी होगी या नहीं होगी, आपको अच्छी partner मिलेगी या नहीं मिलेगी। आपके पेरेंट्स भी शायद बहुत दुखी हैं अभी इस टाइम पे, और हो सकता है आप लो-, आप लोगों ने ना पाइल नंबर 2, आप लोगों ने होप छोड़ दी है, उम्मीद छोड़ दी है कि आपकी शादी होगी। ओके, कहीं ना कहीं एक सी वापस 3 ऑफ सोर्ड्स आया है, कहीं ना कहीं आप बुरी तरीके से ब्रोकन हार्टेड हो शादी के मामले में, पाइल नंबर 2।
ओके, एक ही कार्ड ने बहुत सारी चीज़ें बता दी है। लेट्स सी कि आपकी फीमेल partner कैसी होगी और आपके फैमिली के साथ वो अच्छी रहेगी, प्यार से रहेगी, प्यार से पेश आएगी। सारी चीज़ें डिटेल में हम कवर करेंगे गाइस। और ये males के लिए reading है, ओके, ये रिक्वेस्टेड males के लिए reading है गाइस। फीमेल्स के लिए मैं एक डिफरेंट वीडियो लेकर आऊंगी स्पेसिफिकली, वहां पर हम सिर्फ फीमेल्स की reading करेंगे। ओके, सो ये मेल व्यूअर्स के लिए reading है जो कि मुझे इंस्टा से रिक्वेस्ट आई थी। ठीक है गाइज, सो लेट्स सी कि पाइल नंबर टू के लिए आपकी <clears throat> फीमेल partner कैसी होगी। Pile number two, so first आपके लिए है nine of sorry knight of wands है, नाइन ऑफ वॉन्ड्स नहीं, नाइट ऑफ वॉन्ड्स है। फिर आता है nine of cups, then you have two of cups, फिर आता है यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्च्यून, वाओ, फिर है the fool and five of cups. Okay, five of cups ये कार्ड गाइस पाइल वन के लिए भी था। Okay, and the moon. Okay, so pile number two, यहां पर अगर मैं बात करूँ ना कि आपकी फीमेल partner कैसी रहेगी, okay, so first of all अगर मैं ज़ोडिएक साइन की बात करूँ, नो डाउट यहाँ पर आ, सारे साइंस एप्लीकेबल रहते हैं, एनर्जीज यहाँ पे मैटर करते हैं, ये ऑल स्टार साइंस के लिए रहते हैं गाइस। लेकिन फिर भी मैं आ, यहाँ पर ना ज़ोडिएक साइंस बताना चाहूँगी। तो यहाँ पर ना मैक्सिमम कार्ड्स जो निकले हैं वो कप्स के हैं। Okay, that is Cancer, Pisces, Scorpio रहेगी आपकी फीमेल partner, या फिर एरीज, लियो, सैजिटेरियस हो सकती है, या फिर जेमिनाई हो सकती है, या फिर स्कॉर्पियो हो सकती है। ठीक है, प्रोमिनेंट यहाँ पे अगर मैं साइंस की बात करूँ ना तो सारे साइंस एप्लीकेबल है यहाँ पर। ओके, और जेमिनाई साइन एप्लीकेबल है। ठीक है, सो स्कॉर्पियो भी है यहाँ पर। ओके, दो मून का कार्ड है, दैट इज स्कॉर्पियो एनर्जी है। तो आपकी फीमेल partner कैसी रहेगी, फर्स्ट ऑफ ऑल उनका नेचर हम जानने की कोशिश करते हैं। Okay, so pile number one, यहाँ पर मैं बात करूँ ना तो हो सकता है आप अपने फीमेल partner को ना ऑलरेडी जानते हो, पाइल नंबर टू।
ओके, हो सकता है आप ऑलरेडी मिले हो अगर, और हो सकता है ये आप, आप उनके साथ रिलेशनशिप में हो। ओके, या फिर आप रिलेशनशिप में हो लेकिन आप सेपरेटेड हो। ओके, कहीं ना कहीं ये चीज है यहाँ पर पाइल नंबर वन के लिए, बिकॉज यहाँ पर ना टू ऑफ कप्स का कार्ड है। दैट मीन्स ये मुझे बयां कर रहा है कि हो सकता है कि आप अपने future spouse या फिर आपकी फीमेल partner से ऑलरेडी मिल चुके हो, मिले भी हो तो फिर आप सेपरेटेड हो। ओके, कहीं ना कहीं, अ, हो सकता है कि आप, अ, अपने फीमेल partner के साथ ना, अ, क्या कह सकते हैं कि, अ, थोड़े से सीक्रेट रिलेशनशिप रहेगा आप लोगों का। ओके, सीक्रेट हो सकता है, या फिर ऐसा भी हो सकता है ना कि आपके दोनों के बीच में कोई दरार डाल रहा है, कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन है यहाँ पर, जिसके वजह से हो सकता है कि आप दोनों सेपरेटेड हो। ओके, मेजॉरिटी व्यूअर्स के लिए ऐसा मुझे मैसेजेस मिल रहे हैं कि आप ऑलरेडी अपने फीमेल partner को जानते हो, पहचानते हो, बट ना कुछ मसले हैं आपकी रिलेशनशिप में जिसके वजह से आप दोनों बात नहीं कर रहे हो या सेपरेटेड हो। ओके, लेकिन अभी भी आप जुड़े हो, फिजिकली नहीं बट माइंड से, माइंडसेट से आप बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हो पाइल नंबर टू अपने फीमेल partner के साथ। ओके, अगर आप अपने फीमेल partner को नहीं मिले हो बट मुझे ये मैसेजेस मिल रहे हैं कि आप बहुत ही जल्दी अपने फीमेल partner को मिलोगे, बहुत जल्दी। ओके, और ये आपकी डिवाइन काउंटर पार्ट ही रहेगी। कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है कि कार्मिक कनेक्शन हो सकता है आपका। ओके, पूर्व जन्म का कोई रिलेशन आपका रहेगा। ओके, बिकॉज यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्च्यून है, दैट मीन्स ये आपकी डेस्टाइन partner रहेगी, पूर्व जन्म की कोई partner रह सकती है। जब आप, अ, किसी जन्म में ह्यूमन बींग्स के अंडर इंसान के तौर पे आपने जन्म लिया होगा तो ये आपका बिछड़ा हुआ प्यार हो सकता है किसी दूसरे जन्म का। ओके, सो ये आपकी डेस्टाइन partner भी हो सकती है, डिवाइन काउंटर पार्ट भी हो सकती है। ओके, और जो मैंने कहा कि आप ऑलरेडी आप जानते हो और सेपरेटेड हो तो हो सकता है कुछ कार्मिक रीजन के वजह से आपका सेपरेशन मोड यहाँ पे चल रहा है। अगर आप किसी को नहीं मिले हो तो बहुत ही जल्दी मिलोगे, पाइल नंबर टू। ओके, क्योंकि मैंने शुरुआत में ही कहा था कि आपके लाइफ में कुछ चीजें ऐसे हैं कि आप बहुत ब्रोकन हार्टेड हो। ओके, तो ये वज-, वजह हो सकती है यहाँ पर कि आपके लाइफ में आप दोनों के बीच में कुछ ऐसे मसले चल रहे हैं जिसके वजह से अभी आपकी जो एनर्जी है वो बहुत ही टूट चुके हो आप, पाइल नंबर टू। ओके, तो अगर मैं बात करूँ आपकी फीमेल partner कैसी रहेगी, ओके, सो मैंने जैसे शुरुआत में बोला था ये आपकी डेस्टाइन partner ही रहेगी, डेस्टाइन सोलमेट रहेगी, डिवाइन काउंटर पार्ट ही रहेगी। ओके, बहुत ज़्यादा प्यार, बहुत ज़्यादा लविंग, आप लविंग फैक्टर आप दोनों में रहेगा। ओके, बहुत पैशनेट, बहुत ही फायरी एनर्जी आपकी फीमेल partner की रहेगी।
ओके, आप किसी भी उम्र के हो, अभी आप, आपकी एज अगर ज़्यादा भी है तो आपकी फीमेल partner आपसे बेहद अट्रैक्टेड रहेगी। पाइल नंबर टू, ठीक है, क्योंकि पहला ही कार्ड यहाँ पे नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है जो कि बताता है कि बहुत ही फायरली एनर्जी, बहुत ही पैशनेट लव आपके प्रति रहेगा। साथ ही साथ टू ऑफ कप्स का कार्ड है, दैट मीन्स आप दोनों में ना इक्वल गिव एंड टेक रहेगा। पाइल नंबर टू, ओके, कहीं ना कहीं आपकी जो फीमेल partner रहेगी ना बहुत ही इनोसेंट नेचर की रहेगी। ओके, लाइफ में रिस्क लेना या फिर प्यार में रिस्क लेना ये उनको बेहद ज़्यादा पसंद रहेगा। नो डाउट उनको ऐसा लगता रहेगा या नो डाउट आपके रिलेशनशिप में थोड़े से अप्स एंड डाउन्स रहेंगे, फिर भी ना वो हाथ छोड़ने वाली या फिर उम्मीद छोड़ने वाली ऐसी बंदी नहीं रहेगी, ऐसी इंसान नहीं रहेगी। ओके, लाइफ को न्यू नज़रिए से देखना, उसमें नयापन लाना या फिर नए तरीके से लाइफ जीना, ये उनको बेहद पसंद रहेगा या फिर उनमें ना बाई बर्थ ये क्वालिटी रहेगी। ओके, कहीं ना कहीं बहुत ही बिंदास मस्त मौला टाइप की आपकी फीमेल partner रहेगी। पाइल नंबर टू, ओके, कहीं ना कहीं ये जब आपके लाइफ में आएगी या फिर आ चुकी है, नो डाउट आपके लाइफ में थोड़े से अप्स एंड डाउन्स है, लेकिन ये जब आपके लाइफ में एंटर करेगी, जब आएगी, कदम रखेगी, तो कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगेगा कि मेरी बरसों की तपस्या पूरी हो गई। ओके, जो आपने मन्नत मांगी है या मांग रहे हो आपकी फीमेल partner से रिलेटेड, कहीं ना कहीं इनको देखकर आपकी ना आपको ऐसा लगेगा कि भगवान ने फाइनली मेरी जो विश है वो पूरी कर दी। ओके, मेरी जो इच्छा है वो पूरी कर दी। ओके, कहीं ना कहीं आपकी विश फुलफिलमेंट आपकी फीमेल partner रहेगी। पाइल नंबर टू, ओके, ये मस्त मौला तो रहेगी, बिंदास वे में जीना उनको पसंद तो रहेगा, बट ना इमोशनल साइड भी रहेगा। ओके, कहीं ना कहीं जब आपकी बारी आएगी, आपके बारे में जब वो सोचेंगी तो थोड़ा सा इमोशनल फैक्टर रहेगा पाइल नंबर टू आपकी फीमेल partner का। ओके, बिकॉज यहाँ पे फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है, कहीं ना कहीं ओवर इमोशनल या फिर आपके बारे में ज्यादा ना इमोशनल टच उनका रहेगा। ओके, आ, मैं कह सकती हूँ कि ना आपको अपनी फीमेल partner का ना दिल का बहुत ज्यादा ख्याल रखना है। ओके, वो कुछ भी कहे, नो डाउट उनके अपेक्षा या फिर एक्सपेक्टेशंस हाई नहीं होंगे यहाँ पर, लेकिन उनको उनकी हर एक बात का ना आपको सम्मान करना है, रिस्पेक्ट देना है। कहीं ना कहीं उनका हार्ट ना बहुत मुलायम हो सकता है, कोमल हो सकता है। ओके, तो अगर आप कुछ भी बोलते हो, अगर आपके फैमिली उनको कुछ भी बोलते हैं ना, तो वो तुरंत मुरझा जाएंगी। ओके, थोड़े से हो सकते हैं कि ना उनका हार्ट कमजोर रहे, कमजोर इन द सेंस मैं हेल्थ वाइज नहीं बता रही हूँ, बट ऐसे होते हैं कि इमोशनल फैक्टर उनमें ज्यादा रहता है। अगर आप जो भी करते हो तो वो तुरंत रो पड़ते हैं या फिर तुरंत ना रो पड़ेंगे या फिर तुरंत उनके लाइफ में ना वो डीमोटिवेट हो जाएँगे या फिर ना उनको ऐसा लगेगा कि मेरी लाइफ में कुछ है ही नहीं ओके नो डाउट वो आपसे बेइंतहा प्यार करेगी पाइल नंबर टू आपकी फीमेल partner बिकॉज़ मैंने जैसे कहा कि टू ऑफ़ कप्स का कार्ड है that means equal give and take equal give give and take equal respect आपके लिए रहेगा ओके और कहीं ना कहीं ना आ, थोड़ा सा ना सीक्रेटिव भी रहेगा उनके लाइफ में ओके बहुत सारी चीजें ना सीक्रेट रहे रखेंगी। अगर वो अगर उनका दिल दुखा भी हो या फिर आप उनका दिल तोड़ भी देते हो, फिर भी ना वो किसी से जाहिर नहीं करेंगे या एक्सप्रेस नहीं करेंगे कि उनका दिल टूट चुका है या ब्रेक हो चुका है ओके तो आपका और आपकी फैमिली का बहुत ज़्यादा ख्याल रखने वाले ऐसी आपकी फीमेल partner है ओके क्योंकि उन्होंने अपने लाइफ में हो सकता है बहुत सारी चीज़ें खोई रहेंगी ओके बिकॉज़ यहाँ पे ना स्टार कार्ड है ओके डेफिनेटली उन्होंने अपने लाइफ में बहुत सारी चीज़ें खोई रहेंगी या फिर ना बहुत सारे आ, सपने उनके मन मुताबिक नहीं हुए रहेंगे तभी जाके वो आपके साथ ना आपके साथ जुड़कर वो सारे सपने हासिल करने की कोशिश करेंगी ओके तो उसका उसके दिल का ख्याल आपको रखना है पाइल नंबर टू ओके तभी मैंने कहा कि थोड़े से नरम मिजाज की आपकी फीमेल partner रहेगी ओके बट साथ ही साथ ना अगर मैं बात करूँ कि आपके फैमिली के साथ उनका बॉन्ड कैसा रहेगा या फिर वो प्यार से रहेंगी या नहीं रहेंगी हंड्रेड परसेंट रहेंगे गाइस बिकॉज़ यहाँ पर यहाँ पर अगर आप कार्ड देखो ना तो सारे पॉजिटिव ही निकले हैं। नो डाउट मून कार्ड मुझे यहाँ पे निगेटिव वाइब्स नहीं दे रहा है। मून कार्ड यह बता रहा है कि ओवर इमोशनल आपकी फीमेल partner रहेंगी। ओके नो डाउट थोड़ा सा मूड उनका ऊपर नीचे रहेगा, लेकिन वो जाहिर नहीं करेंगे एक्सप्रेस नहीं करेंगी। ओके ये चीज उनमें रहेगी। तो आपको ना आपकी फीमेल partner के साथ थोड़ा सा बॉन्ड बढ़ाना है फ्रेंडशिप बढ़ानी है आफ्टर marriage उनके दिल के बारे में सोचना है, उनको क्या चाहिए, उनको क्या नहीं चाहिए, इसके बारे में सोचना है बिकॉज़ आपकी फीमेल partner आपको पूरी तरीके से ना समर्पित हो जाएगी। ओके आपके लिए भी हो जाएगी, आपके पेरेंट्स के लिए भी, आपके फैमिली के लिए भी हो जाएगी। कहीं ना कहीं मैंने जैसे कहा कि आपकी फीमेल partner आने के बाद आपकी किस्मत जैसे खुल जाएगी ओके कहीं ना कहीं आपके घर की जो ग्रह दशा है या फिर लक फैक्टर है बोलूँ मैं तो ना बहुत ज़्यादा खुलने वाली है या फिर ना आपके सारे सपने जो है ना वो पूरे होंगे आपके फीमेल partner के साथ ओके आपकी फीमेल partner बहुत लकी रहेगी आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। Okay, because wheel of fortune आपके लिए ही निकला है। कहीं ना कहीं आपकी फीमेल partner आपके और आपके पेरेंट्स को, फैमिली को बहुत ज़्यादा हीलिंग देने का भी काम करेगी। नो डाउट उसके लाइफ में उसने सारी चीज़ें पाई नहीं रहेगी, हर मुकाम पे उसने बहुत सारी चीज़ें खोई रहेगी उसके पास्ट में, लेकिन आपके साथ जुड़कर वो सारे सपने उसके फुलफिल होंगे, साथ ही साथ आपके भी हो जाएंगे। ओके, कहीं ना कहीं आपके लिए वो विश फुलफिलमेंट भी रहेगी। Pile number 2। ओके, बस यहाँ पर इतना ही कहूँगी कि उनका, उनके मर्जी के बारे में, उनके मूड के बारे में आपको ख्याल रखना है, आपको उन्हें डीमोटिवेट नहीं करना है। कहीं ना कहीं आपके और आपके फैमिली का ना ख्याल वो बहुत अच्छे से रखेगी और प्यार से भी रहेगी। ओके, प्यार से भी रहेगी, प्यार भी करेगी यहाँ पर। ओके, और आपके फैमिली के लिए कह सकती हूँ, आपके लिए कह सकती हूँ, स्टैंड भी लेने की कोशिश करेगी, बिकॉज यहाँ पे ना टू ऑफ कप्स का कार्ड है, दैट मीन्स प्यार ही प्यार रहेगा, साथ ही साथ ये आपकी किस्मत खुलने का भी काम करेगा। कहीं ना कहीं वो आपके लिए आ, किस्मत की चाबी भी रहेगी। पाइल नंबर 2, मैं यहाँ पर कोई भी शुगर कोट नहीं कर रही हूँ, बखूबी आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन करके बता रही हूँ गाइस। ओके, सो आपके उसके नेचर का भी ख्याल रखना है, उसको भी प्यार देना है। फीमेल्स को ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए होता है गाइस, फीमेल्स को सिर्फ प्यार ही चाहिए होता है। अगर प्यार उनको आपसे मिलेगा, आपके फैमिली से मिलेगा, डेफिनेटली उससे ज़्यादा, उससे दुगना वो आपको करेगी। ओके, तो कहीं ना कहीं इक्वल गिव एंड टेक आपसे भी, आपके, आपकी तरफ से भी रहना चाहिए, आपके पेरेंट्स की तरफ से भी रहना चाहिए। डेफिनेटली आपको भी उतना ही मिलेगा, इनफैक्ट आपको उससे ज़्यादा मिलेगा। ठीक है, अगर आप ये चीज़ें फॉलो करते हो तो। Pile number 2। ओके, सो इसी पॉजिटिव नोट के साथ मैं reading एंड करती हूँ pile number 2। I hope guys ये आपसे रेजोनेट ज़रूर करेगा। So thank for watching, bye bye, take care, God bless you and love you all.